हेलो एवरीवन, आज है 27 जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Brightcom Group के बारे में। देखिए, ये वो कंपनी है जिसके शेयर में एक बहुत बड़ी तेज़ी हमने देखी, वो भी तब जब इनके ऊपर कई सारे एलिगेशंस लग रहे थे। सेबी भैया बहुत बड़े पैमाने पर जांच कर रही थी, शेयर सिंगल डिजिट पे चला गया था, लेकिन उसके बाद बड़ी रफ्तार आई और अभी अगर हम देखें तो अट्ठाईस रुपए के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। अभी यहाँ पर लगातार हर रोज़ पाँच परसेंट की गिरावट लगती हुई नज़र आ रही है और ये एक्सपेक्टेड था, ठीक है, क्योंकि जिस तेज़ी से ये भागा था उस तेज़ी से नीचे भी आएगा, ये भी एक्सपेक्टेड था। यहाँ पर ये वो कंपनी है जिसमें एक बहुत बड़े इन्वेस्टर्स का पैसा लगा है और वो है शंकर शर्मा। शंकर शर्मा के पास Brightcom Group के 2.5 करोड़ शेयर्स हैं, 1.24% होल्डिंग है उनके पास। अगर हम रुपीस में कन्वर्ट करते हैं तो ऑलमोस्ट 70 करोड़ से भी ज़्यादा का ये शंकर शर्मा का पूरा पोर्टफोलियो है। उसमें अगर हम नंबर्स ऑफ शेयर्स देखें तो Brightcom Group के शेयर सबसे ज़्यादा है, जिसकी वैल्यू अभी के वक्त में 70 करोड़ से भी ज़्यादा की है। बाकी इनके पोर्टफोलियो में ऐसा कोई शेयर नहीं है जिसकी इतनी बड़ी वैल्यू हो। तो एक बड़े इन्वेस्टर का पैसा यहाँ पर ज़रूर लगा था और यही वजह भी थी कि जब ये गिर रहा था ना, तब भी लोगों को लग रहा था कि यार कोई बात नहीं, ये वापस बाउंस बैक कर जाएगा। जब ये यहाँ से गिर रहा था, ठीक है, और ये पहुँचा था सिंगल डिजिट पर और एलिगेशंस भी लग रहे थे, लेकिन फिर भी आप देखो तो दोबारा से रफ्तार पकड़ी, 35 पे गया, लेकिन उसके बाद अभी अगर हम देखें तो लगातार हर रोज़ 5% गिर रहा है। वीडियो में बातचीत करेंगे कि फंडामेंटली Brightcom Group के बारे में और साथ में ये भी डिस्कस करेंगे कि भैया कंपनी कैसी है, क्या चल रहा है यहाँ पर। देखिए, वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो अट्ठाईस रुपये का शेयर है और अभी भी एक महीने में 66% का ग्रोथ है। पैसा डबल कर दिया था इसने, 17 रुपये से 35 पे चला गया, लेकिन उसके बाद क्या हो रहा है, हर रोज़ ये 5-5% की गिरावट दिखा रहा है। एक साल में अगर हम देखें तो पिछले एक साल में अभी भी 10% की गिरावट है। बड़ी रफ्तार बनी थी और शेयर पचपन रुपीस पे था, लगातार गिरता गया, 9 रुपये पर आ गया, नौ साढ़े नौ पे आया, वापस तेज़ी बनी, वापस अभी गिरावट यहाँ पर शुरू हो रही है। देखिए, इनके ऊपर एलिगेशंस भी थे और सेबी ने इनके ऊपर फाइन भी लगाया है। यहाँ पर अगर हम बात करें जाए तो कुल मिलाकर 40 लाख रुपए का फाइन सेबी ने इनके ऊपर लगाया है, प्रमोटर्स के ऊपर। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सेबी ने 12 लाख रुपए का जो फाइन लगाया है वो गीता के ऊपर लगाया है, कंचारिया, अगर मैं ठीक से उसको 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 प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो 6 लाख रुपए का फाइन इन्होंने विजय कुमार पे लगाया है।
और बाकी और अगर हम देखें तो छः छः लाख का विजय कुमार, कारता वगैरह अलग अलग, कुल मिलाकर कह सकते जो प्रमोटर ग्रुप है उनके ऊपर 40 लाख रुपए का फ़ाइन यहाँ पर लगाया गया है। और यहाँ पर ये फ़ाइन किसके आधार पर लगाया है, तो यहाँ पर यह है कि 2020 और 21 के दौरान भैया ये वो टाइम था जहाँ पर कई सारी ऐसी एक्टिविटी करी गई इन इनकी तरफ से जो कि भैया सही नहीं थी, मैनिपुलेशन कह लो आप सीधे सीधे तौर पर, तो वैसा वाला था यहाँ पर। और यहाँ पर अगर आप देखो तो Brightcom Group की तरफ से भी स्टेटमेंट आया है कि वो भैया अभी हाल फिलहाल में अपने लीगल एडवाइज़र के साथ कंसल्ट कर रहे हैं और जो भी चीज़ें हो रही है उसको केयरफुली वॉच कर रहे हैं और जो भी अप्रोप्रिएट एक्शंस उनको लेने होंगे वो लेंगे उसके लिए। तो देखते हैं क्या चीज़ें यहाँ पर निकल कर आती है। अगर मैं वॉल्यूम की बात करूँ तो 27 लाख के शेयर आठ मतलब 27 लाख जितनी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड होते नजर आए हमें यहाँ पर। इतना ही नहीं, कंपनी में अगर आप देखोगे ब्राइटकॉम में तो according to money control user आठ परसेंट लोग कह रहे हैं बेचो और भाग जाओ, नब्बे परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। अगर लास्ट अगर हम देखें इंसाइडर्स के तो वो 2020 में थे और प्रमोटर्स की तरफ से भी थे, यहाँ पर भी क्वाली के ट्रांजेक्शन हुए थे प्रमोटर की तरफ से काफ़ी ज़्यादा हुए थे। इवन 2022 में प्रमोटर ने खरीदारी करी थी। यहाँ पर आप देखो देखो जब इनके खिलाफ एलिगेशन लगना शुरू हुए थे तब प्रमोटर वापस से खरीदारी करने के लिए आ गए थे। यहाँ पर यहाँ पर बात करी जाए तो कंपनी में रेवेन्यू बहुत तेज़ी से बढ़े 2022-23 में। जो रेवेन्यू 2800 करोड़ थे वो बढ़कर अभी 7400 करोड़ पर आ चुके हैं और जो प्रॉफिट पहले सिर्फ 450 करोड़ था आज वो 1370 करोड़ पर आ चुका है। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस भी देखेंगे इनका तब भैया थोड़ा सा अच्छा नहीं है, क्योंकि मार्च क्वार्टर में एक हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़ का ही रेवेन्यू आया जो कि इससे पहले दो हज़ार आठ सौ पैंसठ करोड़ था। और प्रॉफिट की बात करें तो जो प्रॉफिट पहले 545 करोड़ था वो घट के दो सौ उनतीस करोड़ रहा है, तो कम हुआ है प्रॉफिट काफ़ी हद तक, लेकिन फिर भी ये बहुत बड़ा प्रॉफिट है अगर ये सही है तो, क्योंकि एलिगेशंस भी जो लगे थे सेबी की तरफ से वो ये थे कि इन्होंने प्रॉफिट्स और रेवेन्यू भी बढ़ा चढ़ा कर दिखाए हैं। तो देखते हैं क्या होता है ओवरऑल यहाँ पर। और अगर हम बात करने जाए कंपनी को लेकर तो चार का इसका पी रेशियो है, लेकिन कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की बात नहीं कर रहा है। होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें, शेयर होल्डिंग की बात करें यहाँ पर, तो प्रमोटर के पास 18.47% की होल्डिंग है। देखो प्रमोटर की होल्डिंग बहुत कम हो गई थी बीच में, लेकिन जब सेबी ने जांच शुरू की तब प्रमोटर ने लगातार खरीदारी कर ली यहाँ पर, क्योंकि एलिगेशन यही थे कि ये लगातार बेच बिकवाली कर रहे हैं, नंबर्स को मैनिपुलेट कर रहे हैं, बिकवाली कर रहे हैं। अगेन ये सारे एलिगेशन अभी तक कुछ भी प्रूव नहीं हुआ है, हालांकि सेबी ने फाइन लगाया ज़रूर है। कंपनी ने ये कहा है कि भैया वो अपना पक्ष रखेंगे, चीज़ों को इवेल्युएट करेंगे, लीगल एडवाइजर लेंगे, वो कंपनी की तरफ से बताया गया है। हालांकि बड़े फंड हाउस दूर से दूरी बनाए हुए हैं। म्यूचुअल फंड के पास 0.08% की छोटी सी होल्डिंग है, 0.79% है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, एफ I के पास 15.79% की होल्डिंग देखने को मिल रही है और रिटेल और अदर की मिलाकर होल्डिंग है 64.87%।
जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 28.27% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। देखिए, कंपनी में उतना ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ इसके ऊपर, भले ही एक बड़े इन्वेस्टर का पैसा लगा ज़रूर है यहाँ पर, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि देखो, मुझे लगता है कि शायद अभी आप शायद अगर अगले कुछ क्वार्टर्स में देखोगे तो शायद इनकी होल्डिंग आपको कम होती शायद नज़र भी आ सकती है, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि बहुत भयंकर गिरावट थी यहाँ पर, अगर आप देखोगे तो लगातार एक बड़े डिक्लाइन से गुजर रहा है। शेयर कहाँ पे था? एक सौ सत्रह रुपये पर था, लगातार ये डिक्लाइन है। अभी देखो बीच बीच में तेज़ी अटेम्प्ट करा इसने, बड़ा अटेम्प्ट करा था। इससे पहले भी जब बहुत बड़ी गिरावट आई थी और शेयर 58 पे गया था, ऐसा अटेम्प्ट किया कि दोबारा पैसा डबल कर दिया, 100 पे चला गया। लेकिन बाद में क्या हुआ, वापस गिरा, 32 पर आया, वापस अटेम्प्ट करा, वापस तेज़ी दिखाई, 35 पे आ गया, वापस पैसा डबल कर दिया, ऑलमोस्ट डबल कर दिया। वापस क्या हुआ, वापस गिर गया। और इस बार तो यहाँ पर 3 गुना पैसा बना कर दिया था इसने, 3.5 गुना पैसा बना कर दिया था। अब वापस करेक्शन चल रहा है, थोड़ा सा और करेक्शन यहाँ पर बन सकता है। और जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मेरे हिसाब से भैया जल्दबाजी तो यहाँ पर अभी के लिए मेरे हिसाब से नहीं करनी चाहिए बाइंग को लेकर, क्योंकि अभी भी चीज़ें क्लियर नहीं हो रही है और जब तक चीज़ें क्लियर ना हो मेरे हिसाब से मैं इसको अवॉइड करना पसंद करूँगा। अगर आपके पास है पार्शली प्रॉफिट लेने के मौके बनेंगे जब भी इसमें तेज़ी आएगी, तो अगर आप चाहो आप पार्शली प्रॉफिट ले सकते हो। अगर आपको बहुत ज़्यादा कन्विक्शन है तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर चाहे तो ट्रेड भी कर सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि एज ए रिटेल इन्वेस्टर्स ऐसे शेयर्स में थोड़ी सी दूरी में बनाना पसंद करता हूँ। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी मर्ज़ी आपकी है। वीडियो को यहीं पर एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Brightcom Group के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.